Hello, Vande Mataram. How are you students? I am very good and safe and I hope you also are very good and safe. So last के सारे वीडियो में हमने आपका जो पहला चैप्टर टू बिग स्टेट्स, उसका जो पहला राज्य था कन्नौज, उसके बारे में हमने फिनिश किया और उसके बाद आज हम शुरू करेंगे वातापी के बारे में पढ़ना। वातापी यानी कि जो पहला जो राज्य था कन्नौज उसके बारे में, और वातापी यानी कि जो दूसरा है राज्य उसके बारे में हम लर्न करेंगे, जो कि एक छोटा सा बहुत ही ईजी सा पोर्शन है, ठीक है। और वहाँ पे इसमें हमें पुलकेशी टू के बारे में लर्न करना है। यहाँ पे आपको उसकी पिक्चर भी दी गई है, you can see very well. So हम शुरू करते हैं paragraph. When King Harsh was ruling over his empire in North India, King Pulakeshi two was ruling in South India. He has earlier defeated to Harsh. यानी कि जब राजा हर्ष उत्तर भारत में अपने साम्राज्य पर शासन कर रहा था, तब राजा पुलकेशी जो थे दक्षिण भारत में शासन कर रहे थे और उसने पहले क्या किया था, हर्ष को हरा दिया था। और हमने आगे देखा था कि हर्ष ने बहुत सारी जगहों पे चढ़ाई की, लेकिन वो पुलकेशी टू के सामने हार गए। तो ये बात यहाँ पे फिर से रिपीट हुई कि राजा पुलकेशी ने राजा हर्ष को हराया था। अभी रूट टू थ्रोन यानी कि राजा जो पुलकेशी है वो सिंहासन तक कैसे पहुंचे उसके बारे में लर्न किया, लर्न करना है। The king of the Chalukya dynasty established vast empire in South India which they rule from their capital Vatapi यानी कि बादामी यानी कि अभी का कर्नाटका। यहाँ पे लिखा है कि राजवंश के राजाओं ने चालुक्य यानी कि सोलंकी वंश, उनके राजाओं ने दक्षिण भारत में एक विशाल साम्राज्य की स्थापना की, जिस पर उन्होंने अपनी राजधानी वातापी यानी कि बादामी अभी का जो कर्नाटक है वहाँ से शासन किया था। पुलकेशी वन, यहाँ पे पुलकेशी वन का पोर्शन शुरू हो रहा है। Pulakeshi one, a great king of Chalukya dynasty perform the Ashwamedha Yagna. अभी पुलकेशी वन जो थे उन्होंने क्या किया था कि अश्वमेध का यज्ञ किया था और बहुत ही महान राजा थे। His flag had the symbol of Varaha avatar. अभी पुलकेशी यज्ञ में जो फ्लैग था उसमें उसके ध्वज का प्रतीक कौन सा था, वराह अवतार का। His son Kirtivarma ascended the throne after him. अभी पुलकेशी वन जो थे उसके बाद कीर्तिवर्मा जो थे उसके बाद सिंहासन पर बैठे थे। He was succeeded by his brother Mangalesh who built the grand Vishnu temple at Vatapi. अभी वह अपने भाई मंगलेश द्वारा सफल हो गया जिसने वातापी में भव्य विष्णु मंदिर की स्थापना की थी, भव्य विष्णु मंदिर का निर्माण किया था।
After him the righteous Pulakeshi two become king and ruled over empire for about thirty years. और उसके बाद धर्मी पुलकेशी जो थे उन्होंने वो राजा बने और उसने लगभग तीस सालों तक ये साम्राज्य पर शासन किया था। तो यहाँ से पुलकेशी टू के बारे में लर्न होना शुरू होता है कि राजा बने, उसके बाद उन्होंने क्या क्या किया, कौन कौन से बैटल्स किए, ठीक है। जैसे हमने हर्षवर्धन की पूरी हिस्ट्री लर्न की, उसी तरह से हमें राजा पुलकेशी टू जो है उसकी हिस्ट्री लर्न करनी है, जिसका टाइम यहाँ पे दिया है सिक्स हंड्रेड एंड टेन से सिक्स फोर्टी टू सी ई। शुरू करते हैं। Pulakeshi was a valiant king who won many battles, यानी कि पुलकेशी जो थे वो बहुत ही बहादुर राजा थे और जिन्होंने कई युद्ध जीते थे। His first victory victory was over Lat South Gujarat followed his win over Gujarat, यानी कि उसकी जो पहली जीत थी जो कि लाट यानी कि दक्षिण गुजरात में आया है उसके ऊपर थी। उसके बाद उन्होंने उत्तर गुजरात पे भी नियंत्रण हासिल किया था। He gained control over Vangi, the Vangi region that lay between the rivers Krishna and Godavari and also acquired Andhra Pradesh. और उसके बाद उन्होंने क्या किया कि वेंगी क्षेत्र पर नियंत्रण प्राप्त किया जो कृष्ण और गोदावरी नदियों के बीच स्थित था और आंध्र प्रदेश का भी अधिग्रहण कर लिया था। The transport has the transport the capital Vatapi into city of magnificence and splendour. अभी उन्होंने राजधानी वातापी को भव्यता और भव्यता से एकदम बहुत ही मॉडर्न शहर में बदल दिया था। उस समय जो लाइक विलेज टाइप का पूरा सिनारियो था तो वो उस, उन्होंने चेंज कर लिया और वातापी को एकदम मैग्निफिकेंस एंड स्प्लेंडर यानी कि एकदम भव्यता से एक अच्छी सी सिटी बना दिया था। The armies of Harshvardhan and Pulakeshi two fought a great battle near river Narmada in which the formers were defeated. यानी कि हर्षवर्धन और पुलकेशी द्वितीय की जो सेनाओं ने नर्मदा की नदी के पास एक महान लड़ाई लड़ी, इन इसमें पूर्व को हराया गया था। His halted Harsh expansion towards South India and so the empire of Kannauj could not extended beyond Narmada. और यहाँ पे जो पुलकेशी टू एंड हर्षवर्धन के बीच में लड़ाई हुई, उसमें जो हर्षवर्धन हार गए, उसकी वजह से क्या हुआ कि इस हर्ष का दक्षिण भारत की ओर विस्तार रुक गया। इसलिए कनौज का जो पूरा साम्राज्य है वो नर्मदा तक ही सीमित रहा। नर्मदा रिवर से आगे कनौज का साम्राज्य आगे बढ़ पाया नहीं। Pulakeshi two was only a great warrior but also a lover of lover of arts. Pulakeshi ना ही केवल एक बहुत ही अच्छे राजा थे लेकिन वो कला प्रिय भी थे, उनको कला से भी बहुत प्यार था। The cave of Vatapi and Dharapuri were built during his reign. अभी उस उनके साम्राज्य के दरमियान वातापी और धारापुरी की गुफा उन्होंने बना बनाई थी। The famous cave murals of Ajanta were also point painted at that time. अभी अजंता की प्रसिद्ध गुफा यानी कि भित्ति चित्र भी उस समय पे चित्रित किए गए थे। यहाँ पे अजंता केव्स की फोटो दी है।
और आप लोग, आप में से कई लोगों ने यहाँ पे वो घूमने भी गए होंगे। हमें यहाँ पे पूरा जो पत्थर लाइक पूरा माउंटेन है उसको पूरा क्रॉप कर कर के कर कर के गुफा का निर्माण किया है। बहुत ही देखने लायक जगह है। कभी भी आप जाओ तो आप प्लीज़ विज़िट करना क्योंकि बहुत ही अच्छी जगह है ये। और ये उस समय पे पुलकेशी टू के समय में उन्होंने बनवाई थी, जो कि बहुत ही कला प्रिय थे। तो यहाँ पे उसके कला के प्रति प्यार है वो हमें क्लियरली दिखाई दे रहा है। In his travels Hiuen Tsang visited the court of Pulakeshi II and has given a vivid account of his grand of its grandeur. यानी कि अपनी यात्रा में यूएन सांग ने पुलकेशी टू के दरबार का भी विजिट किया था और उसकी भव्यता का विशद वर्णन उन्होंने अपनी बुक में किया है। The king of the Chalukya dynasty were followers of Hinduism, यानी कि चालुक्य वंश के राजा जो थे वो हिंदू धर्म के अनुयायी थे। During this time Buddhism went into decline while the Digambar Jain sect gain popularity. अभी उस समय क्या हुआ था कि बौद्ध धर्म में गिरावट आई और जबकि दिगंबर जैन संप्रदाय ने लोकप्रियता हासिल कर ली थी। Harshavardhana and Pulakeshi two were contemporary ruler. अभी हर्षवर्धन और पुलकेशी टू जो है वो समकालीन शासन थे, समकालीन शासन थे। वो दोनों ही एक दूसरे के बराबर थे, उन दोनों ने अपने बराबरी से शासन किया था, समकालीन शासक थे। However, Harsh fought fewer battles compared to Pulakeshi II, who continued waging wars. अभी इस बार क्या, इसमें क्या है कि हर्षवर्धन ने बहुत ही कम बैटल किए थे और उसके सामने पुलकेशी जो है उन्होंने बहुत ही युद्ध बहुत ही लड़ाया लड़ी थी। हर्ष ने पुलकेशी की तुलना में कम लड़ाया लड़ी, जिन्होंने युद्ध लड़ना जारी रखा था। पुलकेशी जो है उसने युद्ध लड़ना जारी रखा था। He finally met his end in 642 CE. अभी उनका जो अंत है, उनकी डेथ कैसे हुई 640 CE में, in a conflict with Pallava king of Kanchipuram. अभी पुलकेशी हर्षवर्धन जो है वो पुलकेशी टू के सामने लड़ते लड़ते हार के मर गया और पुलकेशी टू है वो कांचीपुरम के पल्लव राजाओं के साथ संघर्ष में उनका अंत आया। King Harshavardhana died five years after him. अभी उसके बाद, उसके पाँच साल बाद हर्षवर्धन की भी मृत्यु हो गई। तो यहाँ पे हमने दो बड़े ही राज्य और उनके दो बड़े महान राजाओं के बारे में पढ़ाई की, जिसमें हर्षवर्धन का जो कनौज का पूरा टॉपिक है वो थोड़ा सा लंबा था और बड़ा ही मज़ेदार था, जिसमें हमें बहुत सारी कुछ चीज़ें जानने को मिली। और जो वातापी का पोर्शन है उसकी कंपेयर में थोड़ा सा छोटा है लेकिन ईजी है। तो I hope you all guys can understand this chapter very well. आपने अच्छे से ये समझ लिया होगा। और हम नेक्स्ट वीडियो में एक्सरसाइज लर्न करेंगे जिसमें कुछ क्वेश्चन आंसर्स लिखने भी है और कुछ क्वेश्चन आंसर्स जो है वो हमें डिस्कस करने हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आपको ये अच्छे से समझना है, लर्न करना है, ठीक है। टेक केयर एंड वंदे मातरम।